Stanch का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Stanch का अर्थ होता है रोकना, थामना, बंद होना, थमना या बंद करना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसने एक कपड़े के टुकड़े से नाव के रिसाव को रोक दिया या बंद कर दिया, तो आप कहेंगे he stanched the leak of the boat with a piece of cloth. He stanched the leak of the boat with a piece of cloth. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसके घाव से बहता खून जम गया है, तो आप कहेंगे blood flowed from his wound has stanched. Blood flowed from his wound has stanched.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।